हे गाइज वल्कम टु देव भूमी कर्यर पॉइंट आई होप यू आल डूइंग ग्रेट तुदी के दोस्तों नौ तारिक को रिलीज हुआ ता लोगर PCS का नोटिफिकेशन और आज दस तारिक को यहाँ पे उत्राखिंड लोग सेवा आयों के द्वारा उत्राखिंड PCS 2021 डेटेल्ड नोटिफिकेशन रिलीज करते हैं दोस्तों तो बहुत ही अच्छी अपॉच्छुनिटी है दोस्तों राज्य सेवा में जो लोग जाना चाहते हैं गुरूप B और गुरूप A के पोस्टों में उनके लिए बहुत अच्छी अपॉच्छुनिटी है और यहाँ पर हम देखेंगे बारी किसे सभी पोस्ट कौनकोन सी पोस्ट यहां पर और उसकी क्वालिफिकेशन क्या है और संबंदित महत्तों पूंड बाते जो कि इस फॉर्म को भरते समय आउश्यक है उनके बारे में चर्चा की जाएगी तो यह बोलो जाते देगे उत्राखंट PCS तो उत्राखंट PCS यानकि PCS जो होता है इसका मतलब होता है प्रवेंसियल सिविल सर्विसेज प्रांती यह सिविल सेवा यह प्रांती यह नागरिक सेवा इसको कहा जाता है ठीक है और कल जो फॉर्म आया था वो लोवर PCS कहता है यानकि लोवर सबोर्डिनेट एक्जाम थ में वेगेंजी भी काफी अच्छी है 224 वेगेंजी में लेकिन सबसे बड़ा यहां पर बोल सकते हैं एक जटका लगा है सभी एस्पिरेंट्स को कि इस बार के जो PCS के भरती है उसमें एक भी पोस्ट आपकी डिप्टी कलेक्टर की नहीं है यानि कि जो सबसे मोस्ट सब्डिश्ट्रिक मजिस्ट्रेट उसकी एक भी वेकेंसी खाली नहीं है यह थोड़ा कहीं सभी एस्पिरेंट्स के लिए बुरी खवर है लेकिन इसके अलावा जो अन्यपद है वह यथावात हैं वह काफी अच्छी वेकेंसी है इस बार हमको एक नई वेकेंसी में देखन सब्सक्राइब करते हैं क्योंकि जो PCS का वेक्ट होता है मेंली वैसे 4-5 पोश्ट साथ-8 पोश्ट ही रहते हैं HDM के लेगिन उसके लिए जो कॉम्पटिशन होता है वह अपने आप में ही बोल सकते कि बहुत बगल बात होती है तो चलिए आप डिटेल में बात करेंगे नो आपके पास सिर्फ 20 दिन है और 20 दिन का ही टायम मिला था लोर PSC वेकेंसी में भी अब यहां पर देगे बहुत ही महत्तोपों निर्देश दिये गए दोस्तों यहां पर हमारा आयोग बोलता है कि आपका आविदन पत्र भरना उतना ही महत्तोपों है जितना कि आपका सेलेक certificate OVC certificate EWS है या इसके साथ अन्या जो भी आपका ओरीजेंटल केटेगरी के लिजर्विशन संबंदित प्रमार पत्र है तो यह सभी आपको वैलीड होने चीए ठीक है ध्यान देगे इसमें अगर आपका कुछ भी गलती होते है तो फिर आपका यहां पर जो नया एलाई संब कोई भी विचारा दिन नहीं रहेगा फिर सीधे आप डिस्क्वालिफाई कर लिए जाएंगे इन जी जोगा ध्यान दकें ठीक है और यह भी ध्यान दकना आपने आवे दन पत्र भनने के अंतिमती थी यानिकि 30 अगस्ते तक आपका ग्रेजुशन हो जाना चीए यानिकि अ और आपका ओनलाइन कहिंपे भी गल्टी हो जाते है आवेधन में आपको लगते कि फॉर्म मänner भरतो हो दिया है फॉर्म में मेरा एक-दोजब बढ़ मिश्टेक हो गई या नाम में मेरे अलफाबेट बढ़ सकते हैं 30 अगस्ते इनयां मैने कल फॉर्म भर सक even कैंसिल कर tanto दर आपकी फीस वगएरा रहती है इसमें जितनी भी फीस है वो आपका नुकसान हो जाएगा फॉम फीस का लेकिन दुबारा आप भर पाएंगे ठीक है बाकी सबी चीज़ें आपर दी गए हैं दोस्तों इनको आप ध्यान से रखेंगे जो आपका आविधन पत्र का प्रिंट लगें ऐसा आविधन के दौरा बोला गया है यानि कि जो आप आविधन कर लेंगे फिर प्रिंट आउंट मिलता है उसको संभाल के लखना है एक्जाम तक ठीक है और द्यान रखेंगे जो मुख्या परिक्षा होगी वो क्यों हरिद्वार और हल्दवानी में होगी वो बात अब हम बात करते हैं दोस्तों जो हमारे इसमें पोश्ट है कौन-कौन से है तो सबसे पहले इसमें पोश्ट है पहली पोश्ट वैसे हमेसा रहते थी हमारी डिप्टी कलेक्टर की यानि कि एस बार नहीं है बड़ा ही दूख हो रहा है देखकर लेकिन पुलिस जो अपाधिक्षक होता है यह अच्छी पोश्ट है यान कि डिप्टी जो बोलते हैं एस्पी तो यह अच्छी पोश्ट है अगली पोश्ट है वित्त अधिकारी की यानि कि हमारा फाइन्स ऑफिसर वित्त विभाग लेवल 10 की जोब है अठार वेगेंसी है बांकि आप देख लीजेगा यह नोटिफिकेशन सेर करतेंगे टेलिग्राम चैनल पर यहाँ पर आपका दिया गया है यह उम जो लिगा है उत्रागन महिला के लिए हमारा रिजर्वेशन है ठीक है जनरल में कितनी सीट है महिलाओं के लिए वो रब बताया गया है अगला जो है देखे साहा एक संभाग यह परवर नदिकारी लेवल 10 की पोश्ट है सभी पोश्ट लेवल 10 की है क्योंकि गुरूप A और गूरूप B पोश्ट है देज में ठीक है तो इसलिए बहुत अच्छी सेलरी आपको मिलेगी बहुत अच्छी एल्यापोटेशन आपको मिलेगी और बोल सकते है कि एक बहुत अच्छी जॉब है यह ठीक है सोसल नजीरे से भी देखते तो पूरी पीड़ी और पुस्टे बदल जाते है इस जॉब को पानी के बाद तो एक बार की मेहनत हो सकती है आपकी लेकिन यह मेहनत आपके आने वाले सभी पीड़ियों की जिंदगी बदल सकती है अगर आप इन पोश्टों में से कहीं पर पहुंच जाते हैं अगला पोश्ट है कि सायक निदेशक जो कि हमारा असिस्टें नहीं लिखे फूरिंग स्पेक्टर उससे उपर की पोश्ट है लेवल 10 की और बहुत सी पोश्ट है कि देखिए यह जो महत्तों पोश्ट है दोस्तों यहां पर खंड विगास इदिकारी ग्राम में विगास व्याग बीडियो ब्लॉक डेवलपमेंट ओफिसर 28 पोश्ट है यह अच्छी पोश्ट है इसके साहां सहायक निभंदक और सहायक स्रमा आयुकत ठीक है आप लोगोंने बहुत से लोगों एस्पिरेंट सीरीज देखी होगी एस्पिरेंट सीरीज में संधी भाईया आते हैं तो संधी भाईया हमारे आईयस तो नहीं बन पाते हैं लेकिन सं इस्टेंड लेवर कमिशनर तो यह वह है सहायक स्रमा आयुकत ठीक है असिश्टेंड लेवर कमिशनर इसको बोला जाता है एस्पिरेंट सीरीज अगर आप लोग ने नहीं देखिया तो मैं रिक्मेंट करूंगा आप जो परिक्षा पृती परिक्षाओं के तैयारी करते है एक चैनल है दोस्तों TVF यूटूब पर TVF पर सीरीज है एस्पिरेंट जो की UPSC एक्जाम की प्रिप्रेशन करने वाले बच्चों के उपर बनाई गई है उसमें होते हैं संदीब भाई है जो की ALC होते है तो देखिएगा जो बहुत मोटिवेशन मिलेगा अगला देखिए साइक निदेशक हमारा है जो उसकी लेवल 10 की पोश्ट है दोस्तों सरम विभाग में साइक गन्ना आयुक्त यानि के असिस्टेंट सुगर केन कमिशनर ये लेवल 10 की पोश्ट है हमारे गन्ना और चीनी विद्योग जो होता है उसमें उसके बाद ये पोश्ट भी काफी अ गए ग्रेजूशन में और बहुत से पोश्टों में प्लेएंद गर आजूशन है जीला परयाटन विकास हिदिखारी प रचार अधिकारी पर्यटन विवाग इसके शाइद आधिक्वाग शायगने देश्ब सांकी की और शायगने देशक किलसी भूमीश्ष अनक्स इसके बाद खाध्या प्रसंद्शक्राइब अच्छी पोष्ट है दोस्तों 20 पोष्ट है इसमें लेवल 10 की पोष्ट है घेकर अच्छी पोष्ट है अगला देखे मुसुलम् विकास अधिकारी पौत सुरक्शय अधिकारी और साइग निदेशक रसायन वनस्पती विज्ञा साइक निदेशक ठीक है तो जिला सूचना अधिकारी अगली पोस्ट बहुत अच्छी पोस्ट है ठीक है जिला सूचना अधिकारी अगर हम इस पोस्ट की बात करें दोस्तों तो सूचना यहां लोग संपर के विवाग में पोस्ट रहती है और बहुत अच्छी पोस्ट है ले यहां पर salary level 7 की post है और बाल विगास परियोजना दिखारी level 6 की post है सबसे कम यहां पर जो पे ग्रेड वाली post है वो हमारी यही है बाल विगास परियोजना दिखारी ठीक है तो total 224 post है यहां पर जैसे कि आप देख सकते हैं 129 post general के लिए हैं अब बात करते हैं क्वालिफिकेशन की जोगी बहुत महत्तोप है इन चीज़ों को द्यान दगने आपने ठीक है सभी पोस्टे आपे देखे बताया गया कुछ पोस्टों को छोड़कर पांकी क्रमांक 16 प्रचार अधिकारी क्रमांक 15 जिला परेटन अधिकारी ठीक है और के सा क्रमांक 14 सायक निदेशक संसकर्चा मापकी जिला साइस क्रमांक 1-13 और 17-31 तक के पद जो हैं सभी गजेश्टेट है कुछ पदों को छोड़कर कर क्रमांक 16 और 15 वगयरा छोड़कर मांकी जितने भी पद हैं दोस्तों वह सभी गजेश्टेट आप राजपत्र अधिकारी ह अधिमानी अहरता का कोई मतलब ने ठीक है बहुत से लोगों का वर्टसप पर मैसेज की बाढ़ आ गई मिलकों कि अधिमानी अहरता का मतलब यह होता है अगर आपके पास यह क्वालिफिकेशन है तो सेम स्कोर करने पर आपको यहां पर वेटेज दिया जाएगा समझे आप इतने का भी उत्राखंट PCS में रिजल्ट बनता है उसमें माल लेजिए मैंने 1200 नंबर गेन की और एक जनरल वाले बंदे की भी 1200 नंबर है मेरे बारसों है और जनरल वाले बंदे की बारसों है और उसकी date of birth और मेरी date of birth सेम है समान है तो यहां पर देखिए इसमें यह भी न उसके पास नहीं है तो मेरा सेलेक्शन होगा या मेरे पास NCCB certificate है दूसरे वाले के पास नहीं है तो मेरा सेलेक्शन होगा अधिमानी अहलता मेल को मिलेगी ठीक है यह होती है अधिमानी अहलता है यह optional है वेकल्पिक है mandatory qualification जो है वो आपके graduation है DSP, HDM जितने भी हमारे PCS level की plain सर्वीस होती है जो अमरी technical सर्वीस में हम चले जाते हैं जैसे कि जैसे हम देख रहें अभी जो रसायन वाला देख रहे थे हैं प्रबंधन निदेशक वंगया या परेल रहेकोन हधीकारी देखे है सवय एक संभागिय परिवन हधीकारी इसमें भी आपका क्यों ग्रियाजूशन चीए और कुछ नी चीए साइग निदेशा उद्योग प्रबंदक तो यहां पर आमारा चीए क्यों ग्रियाजूशन और कुछ नी चीए किसी भी स्ट्रीम से ग्राजूएट हो अभी भी कॉम बीसी बीटेग ठीक है कोई भी आपका ग्रियाजूशन ओना हो जी बस होगे किसी बीटेगारी तो डिस्ट्रिक फूर्ड उफिजर इसके लिए आपका दोस्तों केवल ग्रियाजूशन ठीक है और इसके बाद देखे उप संभागी विपणा अधिकारी तो इसमें आपका देखे ग्रियाजूशन होना चीए और के साथ हिंदी लिपी में ग्यान भी होना अच्छे बोल ले थोड़ा बहुत चीक है वीडियो की बात करें तो ब्लॉक डेवलप्मेंट ऑफिसर खंड भी का से दिखा ले तो केवल ग्रेजुशन होना अच्छे प्लेइन ग्रेजुशन और कुछ नहीं मागा गया है सायक अभिएर्थी के पास भारत में वीदी द्वारर इस्तावित किसी ृष्टर शास्त्र शमाज्सास्त्र वांगत्य वीदी स्रम संबंद स्रमकल्यां श्रम वीदी समाचकार्य या अन्य विशियों में से किसी एक विशे के साथ इसनातक होना चीए या तो आपको क्रेशिशन दोस्तों, mechanical या electrical में इसनातक उपादी मागी गई है, ठीक है, plane graduation नहीं है, तो जो हमारा assistant director है कार खाना, boiler scrum भिवाग में, इसके लिए आपका b.tech होना चाहिए, दोस्तों, ठीक है, b.tech, mechanical या electrical, या B.E. होना चाहिए, bachelor in engineering, electrical और mechanical, दोस्तों, तो इसके लिए आपका किर्सी में इसनातक होना चाहिए, या भी plane graduate के लिए नहीं है, क्यों आपका agriculture में graduation होना चाहिए, इस post के लिए, गन्ना विकास और चीनी उत्तियोक के लिए, अगली पोश्ट है, उप्सिक्षे आधिगारी staff officer, तो इसके लिए आपका भारत में स्तापित किसी विश्व विदाले से पराइसनातक उपादी होनी चीए, यानि कि आपका post graduation होना चाहिए, इसके लिए, ठीक है, पराइसनातक का मतलब होता है, मास्टर्स या पोश्ट ग्राइजूशन डिगरी, तो आपका post graduation होना चाहिए, किसी भी स्ट्रेम से, लेकिन अधिमानी अहरता मिले कि अगर किसी ने बेड वगरा किया होतो, तो जिन लोगों का PG complete हो इस form को भष सकते हैं, ठीक है, चले बगते अगले question, अगले माप आपका मतश्ची की विग्यान, जो फिसरीज में graduation होता है, वो आपके पास है, तो आपके पास, इनमें से qualification होनी चाहिए, आपके पास, साइग ने दे सक संसकृत सिक्ष्या विवाग, तो भारत में विदी दौरा इस्तावित इस्तों इदाले से प्राच्य बासा संसकृत मे इसको वरियता मिलेगी, ऐसा इसमें बोला गया है, अगला एदे के जिला परेटन अधिकारी परेटन बिवाग, तो इसमें भी आपका दोस्तों परेटन या होटल मैनेजमेंट या सामुइक संचार में इसना तक की उपादी होनी चिए, प्लेन ग्रेजुशन निया तो का दोस्तों परेटन अधिकारें साब पता सिला, इसमें आपका जनसंपर्ख पत्रिकारत उल्टयंति होना छिए, इसन नातक होना छिए, यानिक that the communication वाला चिए था मास कम्यूनिकेशन जिसको आप भॉलते हैं, इसमें ग्रेजुशन चीए, आपका, अगला शाही निदेसक इसके बाद बात करते हैं तो आपका ख्राइक रसाइन के बात करते हैं तो आपका किर्ची अभियंत्रंग में इसनातक होना चाहिए इसनाकोत्तर उपादी चाहिए इसमें भी साइग निदेशक उध्यान में आपका दोस्तों किसी माननेता प्राप्त विश्य दाले से विज्ञान विश्य में इसनाकोत्तक किर्सी यानि कि आपका एगरी कल्चर में PG होना चे पोस्ट क्रेजुएशन या MSC होनी चेह किर्सी ठ ठीक है द्यान दखना है ये तीन में से अगर आपके पास कोई भी डिगर है तो आप भर सकते हैं इसको खाध्या प्रसंसकरंग अधिकारी दोस्तों उध्यान विवागी तो इसमें आपका विज्ञान इस्तनातक होना चेह B.Sc या विज्ञान इस्तनातक किर्सी होना चेह ठ और का मतलब होता है कि जहां पर और लगा है तो उसके बात कि जो भी qualification है उनमें से एक qualification कम से कम आपके पास होनी चाहिए फोर्म बनने के लिए ठीक है यह होता है इसका मतलब उद्यान विकास अधिकारी दोस्तों आपका इसमें आपका विज्ञान देखिये किसी विश्याइब विज्ञान इसनाक वतर में से क्वालिफिकेशन है ठीक ज्याद अदल साइंस वाली पोश्ट आपको देखने को मिल द निदेषक रशायन वे दोस्तों आपका इसनाक वतर होना चाहिए आपका MSC और निदेशक वनासपति विज्ञान में भी आपका इसनाक वतर किर्शी या MSC किर्शी या विज्ञान इसनाक वतर MSC का मतलब यहाई कि किसी विश्याइब से सम्बंदि ठीक है जैसे कि जूलो अधिकारी लोक संपर्ग विवाग में दोस्तों तो इसमें आपका किसी भी विशाई में इसनात्य गुपादी होनी चीए कोई दिक्कत निया समें ठीक है किसी भी सब्जेक्ट में आपका यहां पर क्या होना चीए बालविगाज परिउजना हर्णी अधिकारी दोस्तों तो बाल इस समाज में इसक्री भारत में विश्यचार Clayton दोस्तों सॽर्शी विश्याई बाकि यह पर पोड़िचेशन है भारके आपका पोस्टा स्ब्सट में दोस्तों आपका physical measurement भी लएगा जिसमें आपके पुरुस अभ्यर्तियों की उचाई महला अभ्यर्तियों की उचाई और इसके साथ पुरुस अभ्यर्तियों की सीने की माप और फुलाने पे माप यह मागी जाती है और महलाओं के लिए नियुनतम वजन मागा जाता है में 45 किलोग्राम ठीक है बांकि आपका medical feed होने चाहिए आके छेवाई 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 और छेवाई नौ से कम द्रिश्टी तो नहीं होने चीए ठीक है त्यान नकिंग और इसके साथ साथ देखिए दोस्तों वाड़ांधिता भेंगा बंसे पूमल लुप से मुक्त होना च भीर्दिकार जो हमारा सटाग उठना सफार्ट पैर बोल एक वेरिकोस में अषकलाना विकलांगता यानने विकरतियां होती हैं तो वह दीएस्पी पोस्ट के लिए अने लिजीबल माने जाएंगे ठीक है वह आयोग्य माने जाएंगे आपर आयोग्याज माने इसमें तो आ ठीक है और इसके बाद बात करते देखिए अधिकता मायु सीवा में छूट अलग लग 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 है वो तो आप सभी को पता है स्थी ओभी सी पांस साल की है माय की पूरो सैनिक की जो सेवा है उसको घड़ाया जाते है अब हम सीधे आ जाते हैं दोस्तों सारे जिक स्वस्तता म स्वस्तता में बोला गया कि किसी भी अभ्यति को सेवा में किसी पत्वर नहीं किया जाएगा वह देदी वह सारी मांसरी उपसे स्वस्तता नहीं होता है राजपत्रिक पद या सिवा के मामले में चिकित्सा परश्यत की परिक्ष्यां उत्तियों में करनी होगी ठीक है यह आ तो इसके लिए मैं आपको बताना चाहता हूं कि आप लोग अपनी तैसिल में जाएं और तैसिल में इस संबंद में जानकारी प्राप्त करें कि उत्राखण में अनाद बच्चों के लिए जो प्रमांग पत्र बनता है उसकी क्या प्रोसेस है ठीक है वहाँ पर बता दिया जा और उत्राखंड राज जी के जो हमारे औरफन कीट्स हैं उनके लिए यहां पर कोई भी सुलक निया ठीक है तो यह हमारा निसुलक है इसके बात देखें दोस्तों यहां पर हम बात करते हैं जो हमारे प्रार्णबिक परिक्ष्या है आप इसकी थोगा परिक्ष्याव की बा होते हैं मेंस और इंटर्व्य के नंबर जुलके ही आपकी फाइनल मेरीड बनती है ठीक है तो प्रार्णबिक परिक्ष्या में एक बार इस बार एक अच्छी न्यूज है पहले क्या होता था उत्राखंड पीसेस में सी सेट भी हमारा जूलता था हमारा 150 नंबर का जीएस का का पेपर आता था तो यह सी सेट के मार्क से भी जूलते थे पहले लेकिन इस बार देखिए हमारा क्या कर दिया गया है प्रार्णबी परिक्ष्या में दीती है प्रस्न पत्र जो होगा जिसमें रीजनिंग और मैस होगे रहा आती है वह केवल्ड क्वालिफाइंग नीचर क ले उसमें थोगा दिक्कत आती ती जिनकी मैथ रीजनिंग कमजोर थी लेकिन आप यहां पर क्वालिफाइंग करती है तो आपको जीएस और जो हमारे अधर जो बीसमसेल है बसेजिसे करेंट है उत्राखंड करेंट है उत्राखंड जीएस है जनरल साइंस है विज्यान प् स्याकिंग रहती है इसमें ठीक है ध्यान दोखेंगे इसके बाद जैसे आप्रीलफाइं करते है तो फिर आपके मेंन प्रीक्षाम होंगे दोस्तों तो प्रारंबिक परिक्षा मैं देखिए क्वालिफाइं होनी के बाद और बहुत से लोग पूछते कि दिखेंगे प्रार पेपर उसको क्वालिफाइर कर लेंगे अब देखें इसमें जो इंटर्वी भी होता है। मैं इस पर पूरा एक अलग से वीडियो बना दूंगा जो इसके प्री कैसे होता है। कैसा होता है और इंटर्व्य और साथी बुक्स वोगरा कॉंसीज में यूज़ करनी चीए इस पर नेक्स वीडियो बना देंगे हम ठीक है अब दूसरी बात करते हैं दोस्तों जो फॉर्म बनने के लिए मैं आपको बताना चाहता हूं आपको ऑफिचल वेबसाइट पर जाना में कोई भी तुरूटी नहीं होनी चीए क्योंकि छोटी सी तुरूटी भी आपके इतनी बगली मेहनत को खराब कर सकती है एक गलती होगी इतना मेहनत किया प्री एक्जाम दिया मेंस दिया इंटर्व्य तक पहुंचे और सेलेक्शन होगा फाइनली आप डॉक्यमेंट वे और इसके अलावा देखिये दूस्तों पोस्ट प्रिफिरेंस वोगरा इसमें नहीं होता इसमें आपको रेंकिंग के हिसाब से पोष्ट मिलती है जैसे आपकी रेंकिंग होगे उससाब से पहली रेंकिंग इसमेंगे इसमें आपने अपनी category में जो the personnes वाली सीट है है इसके वैसे उत्राखंट में अगर डिप्टी कलेक्टर के पोश्ट होते हैं सबसे टॉप में ले जाते हैं ह्टेम पोश्ट के लिए जैसे आप UPSC में देखते हैं सबसे ज़्यादा जो UPSC में टॉप का टॉप जाती है वो इस के लिए जाती है टॉप रैंक वाले इस बनते हैं ठीक है फिर नीचे नीचे IPS वगरा फिर IFS वगरा आयर्स वगरा तो ऐसे सर्विस एलॉट होती है सेम चीज इसमें भी है और सेम लेबल का एक्जाम भी है ओर बिल्कुल हलके में निलेना इसमें आपका ठीक है बहुत इसमें मेनध किया होशकते है और बहुत जटल परीक्षा ही इसको आप ग्रुप सी या अन्य एक्जाम की तरह हलके में नहीं ले सकते लोगर PCS तो बहुत इसकी मुकाबले सरल है क्योंकि लोगर PCS में मुख्या परिक्षा में एक ही पेपर है आपका एक भासागा है और एक आपको GS का लेखना है लेकिन इसमें आपको साथ पेपर लिखने है तो य पॉइंटों को ध्यान से पगए आप क्योंकि इन पॉइंटों में बहुत महत्तों पूर्ण जानकारी बताई गई है आयूक के द्वारा क्या-क्या चीज़ें आपने करनी है और क्या चीज़ें इसमें रहनी है और कौन-कौन सी चीज़ों पर आपने पिलकुल ध्यान देन लोवर PCS के लिए और वैसे ही हम बात करेंगे जो यह अपर PCS है इसका syllabus किया है किन-किन किताबों से आपको तैयारी करना चीज़ें और कैसे करनी चीज़ें इस वीडियो का इंतचार करें तब तक आप लोग अच्छे से स्टेडी करें अपना ध्यान रखें और मोटिवेटेट रहें जैसे अभी फॉर्म आते समया मोटिवेटेट रहते हैं कि नई वैकेंसी आगए तो बिल्कुल एक एनर्जी का संचार हो जाते है इस एनर्जी को आपने मैंटेन रखना पोगत सेलेक्शन तक तो फिर आपको कोई तागत नहीं रोग सकती दुनिया की ठीक है चले मिलेंगे जल्दी ध्यान लखिएगा अपना जैह हिंद जैह उत्राखन टेक केर बबाई